आज की इस वीडियो में हम बताएंगे spice money के sub distributor and retailer ID को फर्स्ट बार लॉगिन कैसे करेंगे, इसकी कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप देंगे। तो इस वीडियो को एक लाइक कर दिया, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दिए लेटेस्ट वीडियो इसी तरह के सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए बिना टाइम गवाए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और spice money के retailer ID लेने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। spice money के retailer and sub distributor ID लेंगे तो आपके mobile पर कुछ इस तरह का एसएमएस आएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है congratulation your account has been created, your login ID इतना है और पासवर्ड आपका इतना है। तो इसको लॉगिन करने के लिए आपको सबसे पहले अपने mobile के ब्राउज़र पर जाना है। तो ब्राउज़र पर जाने से पहले आपको इसको कॉपी कर लेना है या आपको यहाँ पर आपको देख लेना है। तो अपने mobile पर कोई भी ब्राउज़र को ओपन करना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ सर्च बार में एक बार क्लिक करना है। उसके बाद सर्च बार में आपको सर्च करना है spice money लिख के आपको सर्च कर देना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा तो आपको थोड़ा सा इसको ऊपर करना है। ऊपर करने के बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है spice money एजेंट लॉगिन, तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। इसको क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर एजेंट आईडी और यहाँ पर पासवर्ड डालना है। जो आपके mobile पर एजेंट आईडी और पासवर्ड आया है उसको आपको यहाँ पर सक्सेसफुली कॉपी कर लेना है या आपको देखते हुए यहाँ पर टाइप करना है। अगर कैपिटल रहेगा तो कैपिटल में, स्मॉल रहेगा तो स्मॉल में आपको टाइप कर देना है। सभी आपको यहाँ पर यूज़र आईडी और पासवर्ड टाइप कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ लॉगिन पर क्लिक करना है। अगर आपका Sub Distributor ID रहेगा तो आपका यहाँ पर जो एजेंट आईडी रहेगा वो आपका टी एस दे के नंबर दिया हुआ रहेगा। मतलब आपका अगर टी एस दे के है तो आपका Sub Distributor ID है। अगर एस डी एल दे के रहेगा तो आपको यहाँ पर आपका retailer ID रहेगा। एस डी एल रहेगा तो आपका retailer ID रहेगा और टी एस रहेगा तो आपका Sub Distributor ID रहेगा। अब यहाँ पर आपका सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर पासवर्ड सेव करने के लिए बोलेगा तो अभी आपको पासवर्ड सेव नहीं करना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है रीसेट योर पासवर्ड, तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है और आपको अब सबसे पहले आपको पासवर्ड चेंज करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको न्यू पासवर्ड डालना है, यहाँ पर हार्ड पासवर्ड डालना है जिसमें आपका मतलब एट डिजिट होना चाहिए। और यहाँ भी नीचे पर आपको पासवर्ड डाल देना है, कंफर्म पासवर्ड। उसके बाद रीसेट पासवर्ड पर आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद आपका पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है और आपके mobile पर भी इसी तरह का आपका मैसेज आ जाएगा कि आपका पासवर्ड जो है वो चेंज हो चुका है। और यहाँ पर आपको पासवर्ड सेव करने के लिए बोलेगा तो आपको यहाँ सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से लॉगिन करने के लिए बोलेगा तो आपको यहाँ लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर अपना यूजर आईडी और पासवर्ड आपको डाल देना है। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर अगर वीडियो क्लिप आपको मांगेगा, यहाँ पर अपलोड करने के लिए बोलेगा। अगर आप वीडियो क्लिप अगर नहीं दिए हैं यूजर आईडी और पासवर्ड लेने के, तो यहाँ पर आप अपना वीडियो क्लिप दे सकते हैं। उस पर आपको वीडियो क्लिप में अपना नाम बताना है और जो mobile नंबर दे के आप रजिस्ट्रेशन करेंगे वो mobile नंबर बताना है और अपना एड्रेस बताना है आधार कार्ड का, और लास्ट में बताना है कि मैं spice money के साथ जुड़ के काम करना चाहता हूँ। और ये वीडियो आपको यहाँ पर क्लिक करके अपलोड कर देना है।
उसके बाद आपका फुल केवाईसी हो जाएगा। अगर आपका यहाँ पर वीडियो क्लिप अपलोड करने के लिए नहीं बोलेगा तो आप समझ लीजिए कि आपका फुल केवाईसी हो चुका है, यहाँ पर आपको वीडियो देने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर अभी हम इसको स्किप कर देते हैं, बाद में वीडियो क्लिप अपलोड करेंगे। हम वीडियो नहीं दिए थे इसलिए यहाँ पर वीडियो केवाईसी के लिए बोल रहा है करने के लिए, तो हम यहाँ पर अभी स्किप कर देते हैं, बाद में इसको अपलोड कर देंगे। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपका आईडी सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। तो इस तरह से आप अपने spice money के retailer ID या Sub Distributor ID को फर्स्ट बार लॉगिन कर सकते हैं और अपना पासवर्ड सेव कर सकते हैं। मोबाइल के प्ले स्टोर पर आएंगे। प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ सर्च बार में सर्च करेंगे spice money. Spice money लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो हम अभी spice money को डाउनलोड करके इंस्टॉल करके रखे हैं, इसीलिए ओपन करने के लिए बता रहा। तो आपको spice money आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो इसको आप इस तरह से कर सकते हैं, नहीं तो आप नीचे स्किप पर क्लिक करेंगे। स्किप पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ यहाँ पर अलाउ करने के लिए बोलेगा, तो आपको यहाँ पर अलाउ पर क्लिक करना है। अलाउ पर करने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको एजेंट आईडी और पासवर्ड डालने के लिए बोलेगा, तो यहाँ पर आपका एजेंट आईडी अपना डाल देना है। उसके बाद अपना जो पासवर्ड आप सेव किए हैं अभी, उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा। जो मोबाइल नंबर डाल के आप रजिस्ट्रेशन करवाए थे spice money पर, उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी पर जैसे ही डालेंगे तो आपका सक्सेसफुली यहाँ पर सबमिट हो जाएगा ऑटोमेटिक ही, और यहाँ पर आपका लॉगिन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है, ओटीपी वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पर आपका कुछ डैशबोर्ड का इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये मेरा न्यू आईडी है, इसीलिए यहाँ पर जीरो जीरो बैलेंस शो हो रहा है और यहाँ पर मेरा Sub Distributor ID है, इसीलिए आपका यहाँ पर देखिए टी एस देके और नंबर दिया हुआ रहेगा, मतलब टी एस रहेगा तो आपका Sub Distributor ID है और एस डी एल रहेगा तो आपका retailer ID है। और हमारी ये वीडियो कैसा लगा हमें नीचे comment करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल में कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो इस तरह का सबसे पहले देखने के लिए।